हेलो फ्रेंड, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है आपका पेपर बहुत शानदार गया होगा और mppsc pre 2022 में आपका सिलेक्शन होने वाला है। दोस्तों आज हम लोग पूरा paper analysis करेंगे, पूरा आपको answer key बताएंगे 100 क्वेश्चनों की, किसका आंसर क्या है आप फटाफट चेक कर लीजिए और देखिए कि आप cut off क्लियर कर पा रहे हैं क्या नहीं। लास्ट में मैं बताऊंगा कि कितना cut off जा सकता है जिससे आपका सिलेक्शन श्योर हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पेपर। और बहुत ही शानदार पेपर रहा और मुझे उम्मीद है कि आपके भी बहुत सारे क्वेश्चन सही बैठेंगे और आपका सिलेक्शन होगा और आप मेंस देंगे। तो दोस्तों अगर हम लोग जल्दी से देख लें कि कितने सारे क्वेश्चन कहां कहां से क्वेश्चन पूछे गए। दोस्तों एमपी जीके का वेटेज जैसा कि आपको पता है mppsc का ज्यादा ही रहता है, तो 29 क्वेश्चन यहां से देखने को मिले। ज्योग्राफी में 11 क्वेश्चन है, पॉलिटी में 9 क्वेश्चन है, हिस्ट्री में 11 क्वेश्चन पूछे गए, इकोनॉमिक्स में 5 क्वेश्चन, साइंस में 6 और आईसीटी में पूछे गए 10 क्वेश्चन, कमीशन से 11 क्वेश्चन थे, करंट अफेयर्स और स्पोर्ट्स के 8 क्वेश्चन थे। ये पूरा का पूरा एनालिसिस मैंने बता दिया कि किस पोर्शन से कितने क्वेश्चन पूछे गए। यहाँ पे देखिएगा एमपी से 29 क्वेश्चन पूछे गए, बहुत आसान क्वेश्चन थे, अभी हम लोग देखने वाले हैं। चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा पहला क्वेश्चन आपके लिए है एटलस और अक्ष, एटलस और अक्ष के मध्य पाए जाने वाले जोड़ यानी कि पीबोर्ड को क्या कहते हैं। दोस्तों पीबोर्ड को कहते हैं हम लोग सेनोवियल जोड़। क्या कहते हैं? सेनोवियल जोड़ कहते हैं। इसका आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है अनुवांशिकी, थोड़ा इसको ऊपर कर लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलेंगे। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है? सेकंड क्वेश्चन की देखिए, पहले का क्वेश्चन आप लोग लगा लीजिए डी होगा। सेकंड का क्वेश्चन है कि अनुवांशिकी रूप में परिवर्तित बीटी बीटी वेगन, दोस्तों जो बीटी बेंजल होता है ये निम्नलिखित में से किसके लिए विकसित किया जाता है? सूखा प्रतिरोध के लिए, कीट प्रतिरोध के लिए, जीवाणु प्रतिरोध के लिए, फफूंद के लिए। ये कीट प्रतिरोध के लिए हम लोग बीटी व्यंजन का प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा। तीसरे प्रश्न की तरफ हम लोग चलेंगे। तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है देखिएगा। तीसरा प्रश्न और आसान है। तीसरा प्रश्न है मनुष्य में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन खून में थक्का जमाने, ये तो बचपन से हम लोग पढ़ते आए दोस्तों, विटामिन के। विटामिन जो के है इससे खून का थक्का जम जाता है। जैसे आपको भाई कहीं लग रही है एकदम से खून निकलेगा तो आप उसमें विटामिन के डाल दोगे तो भाई थक्का लग जाएगा, बहेगा नहीं, उसका भाव नहीं होगा। चलिए चौथे प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं। चौथा प्रश्न क्या कह रहा है, जल्दी से आ जाइए चौथे प्रश्न की तरफ। चौथे प्रश्न की तरफ चलेंगे जो बहुत आसान प्रश्न है, ठीक है। चौथे प्रश्न की तरफ चलिए, देखिएगा क्या बोल रहा है कि आईआईएफएम भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहां पर है? सबको पता है देहरादून में। दोस्तों देहरादून में, मध्य प्रदेश का क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे पूछा गया है कि भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहां पर है, देहरादून में है, ठीक है। इसके बाद देखिए वह क्षेत्र जो दो पारिस्थितिक तंत्रों के मध्य सीमा अथवा संक्रमण क्षेत्र के रूप में कार्य करता है उसे क्या कहते हैं? इको स्फीयर कहते हैं, इको बाउंड्री कहते हैं, या इको इको इकोटिवन कहते हैं या इकोटोन कहते हैं। तो ये चार क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए दोस्तों। दो पारिस्थितिक तंत्रों के मध्य सीमा अथवा संक्रमण क्षेत्र के रूप में जो कार्य करता है उसे इकोटोन कहते हैं। क्या कहते हैं? इकोटोन। यानी कि पांचवे का जो आंसर होगा वो होगा डी। चलिए पांचवे का आंसर क्या होगा? डी होगा। बताइएगा इतना कितने सही निकले आपके। चलिए अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, जो है सिक्स क्वेश्चन। देखिए सिक्स क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, मतलब आंसर आपको बताते हैं कि आंसर क्या है और आप चेक करिएगा। सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हमारे देश का कौन सा क्षेत्र जैव विविधता, जैव विविधता या बायोडाइवर्सिटी में ज्यादा तत्पर है, कौन सा है? यह है पश्चिमी घाट। दोस्तों पश्चिमी घाट वो क्षेत्र है, इलाका है जहाँ पे बारिश सर्वाधिक होती है और बहुत वैरायटी की बायोडाइवर्सिटी यहाँ पर देखने को मिलती है। सिंपल सा क्वेश्चन है, क्लास में कराया हुआ था। आ, अगर किसी ने मेरे से क्लास में ज्योग्राफी पढ़ी है तो उसको पता होगा कि ये क्वेश्चन क्लास में किया गया था। इसके बाद देखिए वायु गति, वायु की गति मापने के लिए कौन सा यंत्र यूज किया जाता है? देखिए बैरोमीटर तो हम लोग दाब में मापते हैं, दाब, हाइग्रोमीटर से हम लोग आर्द्रता नापते हैं और न्यूनतम थर्मामीटर से टेम्परेचर नापते हैं। एनोमोमीटर एक ऐसा यंत्र होता है जिससे हम लोग वायु की गति मेजर करते हैं। तो सातवें का होगा डी, सातवें का क्या होगा? डी। आई थिंक आप लोगों के सात क्वेश्चनों के आंसर मिल गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। चलिए इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। आई थिंक आपको ये प्रश्न दिख रहे होंगे। चलिए यहाँ पे देखिए कौन सा प्रदूषण मनुष्यों में इटाई इटाई रोग करता है। दोस्तों ये कैडमियम का प्रदूषण, अगर फैक्ट्रियों का जो पानी नदियों में मिल जाता है और वो पानी हम लोग पी लेते हैं जिसमें कैडमियम होता है तो इटाई इटाई नाम का एक रोग हो जाता है, याद रखिएगा। खाद्य सुरक्षा, ये वाला देखिए नाइन्थ का आंसर देखिए, नाइन्थ का क्वेश्चन क्या कह रहा है कि खाद्य सुरक्षा एवं मानव अधिनियम 2006 के अनुसार हमारे देश में निम्नलिखित में से किस चिन्ह को सभी प्रसन्न फल उत्पादनों के लिए अनिवार्य कर दिया गया है? एफपीओ को। तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर नब्बे का आंसर होगा एफपीओ। चलिए दसवें क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? दसवां क्वेश्चन सिंपल सा है। अब आपको लगेगा सर आपके लिए तो सिंपल है, नहीं वाकई सिंपल है क्वेश्चन ये कराया जाता है। मैं ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि आयुष का फुल फॉर्म क्या है। इसका फुल फॉर्म है आयुर्वेद, योग और प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी सिद्ध और होम्योपैथी। ठीक है, आयुष का जो फुल फॉर्म है वो है आयुर्वेद, योग, प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी सिद्ध और होम्योपैथी। सिंपल सा इसका फुल फॉर्म है, ये आपको बताना था। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो क्वेश्चन है आपका ग्यारहवा, ग्यारहवा क्वेश्चन है।
चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन को देखिए आप, ग्यारहवें का आंसर क्या है। ग्यारहवां क्वेश्चन पहले देख लेते हैं हम लोग क्या कह रहा है। ग्यारहवां क्वेश्चन, ग्यारहवां क्वेश्चन है कि भारत में कोयले के सकल उत्पाद, ध्यान रखिएगा सकल उत्पाद पूछा गया है कि संदर्भ में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है। ग्यारहवें का जो क्वेश्चन है उसका जो आंसर दीजिएगा, मतलब आंसर क्या है आपका, क्या था कि सकल उत्पादन में संदर्भ में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है, ठीक है, कौन सा स्थान है, आइए इसके देखते हैं दोस्तों। सकल में जो है मध्य प्रदेश का जो वो है तीसरा स्थान है, ठीक है। कोयले के क्षेत्र में हम लोग तीसरे स्थान पर आते हैं, उत्पादन में हम लोग चौथे स्थान पे आते हैं। देखिए सकल उत्पादन में हम लोग तीसरे स्थान पे आते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और वैसे अगर आप लोग देखोगे तो मध्य प्रदेश का भारत में चौथा स्थान है, पर इसका जो आंसर होगा वो रहेगा सी। इसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा जिला कपास और केले, दोस्तों अगर आपको मान लो केले नहीं पता, कपास पता है, तो कपास हमारा जो है वो अगर मध्य प्रदेश में देखें, देखिए आप जल्दी से, मध्य प्रदेश के इस इलाके में कपास होता है, हमने देखा था। इस इलाके में कौन सा जिला आता है, मंदसौर नहीं आता, शहडोल नहीं आता, सतना नहीं आता, बुरहानपुर आता है। ऐसे भी आप लगा सकते हो, सिंपल एलिमिनेट करके भी आप इसका आंसर दे सकते थे। इसका आंसर है बुरहानपुर। तो बुरहानपुर में कपास और केले होते हैं, बारहवीं का आंसर बुरहानपुर है। चलिए तेरहवें का देखिए, तेरहवें का तो आप बच्चा बच्चा बताएगा, मामा जी ने भैया लाडली बहनाओं के लिए कितना पैसा देने की बात करी है, सबको पता है यार, कितना न्यूज में बना रहा, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। तो एक हजार रुपये महीना, ये तो बहुत आसान है, सबने सही लगाया होगा, एक हजार रुपये महीना। निम्नलिखित में से किस जनजाति को आदर के साथ खूटिया पटेल कहते हैं? अब देखिए खूटिया पटेल के रूप में संबोधित करते हैं, इसका आंसर क्या हो सकता है? तो यहाँ पे देखिए एक चीज हम पकड़ लेते हैं, पटेल, पटेल सहरिया जनजाति को कहा जाता है। अब खूटिया कंफर्म नहीं है, खूटिया कहते हैं कि नहीं कहते हैं, पर बैगा और भूमिया में कहीं पर भी पटेल शब्द का इस्तेमाल नहीं करते। तो यहाँ से हम लोग खूटिया पटेल का आंसर जो है वो मेरे हिसाब से सहरिया जनजाति होगी, सहरिया जनजाति। तो आप इस सहरिया जनजाति इसको लगा लेना। अब देखिए पंद्रह क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें, पंद्रह का आंसर क्या होगा, तो पंद्रह का देखिए आंसर क्या है कि भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो ये तो बहुत आसान है, डिंडोरी। डिंडोरी एक ऐसा जिला है जहां पे सबसे कम घनत्व है, जनसंख्या का घनत्व आपको कम देखने को मिलेगा। तो पंद्रह का आंसर जो होगा वो होगा डिंडोरी। 2011 के अनुसार पूछा गया, वैसे तो अभी निवाड़ी निवाड़ी हो जाएगा। 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में न्यूनतम है डिंडोरी, क्योंकि निवाड़ी तो 2011 में था ही नहीं, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चनों की तरफ चलते हैं, अगले क्वेश्चनों की तरफ चलते हैं जो कि है आपका सोलवा क्वेश्चन। सोलवा क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग फटाफट। चलिए देखिए सोलहवें क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलेंगे कि सोलहवें का आंसर क्या है।
चलिए बच्चा वाला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में महिला राज्यपाल कौन थी प्रथम? तो ये सरला ग्रेवाल जो है वो प्रथम महिला रही। मध्य प्रदेश में ग्राम पंचायत घोषित होने के लिए न्यूनतम जनसंख्या कितनी होना चाहिए? एक हजार लोग। अगर एक हजार लोग हैं तो वहां पर आप पंचायती राज बना सकते हो, पंचायत ग्राम पंचायत हो सकती है। मध्य प्रदेश में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगा है सबको पता है, तीन बार। ध्यान रखिएगा अठारह नंबर का आंसर क्या है, मध्य प्रदेश में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगा? तीन बार लगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद देखिए मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगा? तीन बार। अब अगले दो प्रश्न देखिए, मुख्यमंत्री की अनुपस्थिति में कौन मंत्रिपरिषद की बैठक लेता है? देखिए मुख्यमंत्री कभी घूमने चले गए बाहर या किसी काम से गए तो कौन बैठक लेगा? तो यहाँ पे मुख्यमंत्री द्वारा जो निर्देशित मंत्री, मुख्यमंत्री जिसको बोल के जाएंगे वो बैठक ले लेगा, ठीक है, किसी भी मंत्री को जाके बोल के जा सकते हैं। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे ये तो सबको पता है, रविशंकर शुक्ल। ये आई थिंक किसी ने गलत नहीं लगाया होगा। चलिए तो ये हम लोगों ने देख लिए, बीस क्वेश्चन तक हम लोग पहुंच चुके हैं, अस्सी क्वेश्चन और बचे, फटाफट सबका आंसर देखेंगे। आप चेक भी कर सकते हैं कि कितने मार्क्स आपको आ रहे हैं। देखिए इक्कीस की बात करें, राज्य मानव अधिकार आयोग के सदस्यों की नियुक्ति गठित समिति के अध्यक्ष कौन करता है? देखिए राज्य मानव अधिकार आयोग की बात होगी तो यहाँ पे मुख्यमंत्री होगा, ना कि राज्यपाल। ध्यान रखिएगा मुख्यमंत्री यहाँ पे नियुक्ति करता है। मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत कितने अशासकीय सदस्य हैं, होते हैं, किस कितने दो हज़ार इक्कीस के अनुसार होंगे? तो इसका आंसर होगा, इसका आंसर मुझे थोड़ा सा कंफर्म नहीं है, इसको अपन देख लेंगे, ठीक है। इसका आंसर ये डाउट में है, आप लोग इसको थोड़ा सा चेक करेंगे कि मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग संशोधन अधिनियम दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत कितने अशासकीय सदस्य हैं, ठीक है। आ, फिर भी मैं बता देता हूं, पांचवा मुझे लग रहा है नाइनटी नाइन, नब्बे परसेंट से ऊपर लग रहा है कि पांचवा है, याद एकदम से नहीं आ रहा है, तो आप इसे चेक कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं, ठीक है। बाईसवें को आप एक बार कंफर्म कर लेना। तेईसवें की तरफ चलते हैं। देखिए तेईसवें का आंसर क्या है, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के संदर्भ में कथन क्या सही है? देखिए मानव अधिकार आयोग मानव अधिकार के क्षेत्र में कार्य संस्थाओं को प्रोत्साहित करता है, मोटिवेट करता है। आयोग का काम मानव अधिकार के क्षेत्र में अनुसंधान करना यह भी करता है। उत्तर दीजिए, कथन एक सत्य है, हाँ सत्य है, दूसरा दूसरा भी सत्य है, दोनों सत्य है, एक और दो दोनों सत्य हैं, ठीक है। तो इसका क्या आएगा, तेईसवें का डी, तेईसवें का डी आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चनों की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चनों की तरफ चलते हैं। चौबीस, एक सेकंड इसको जमा लेते फटाफट। चलिए तो यहाँ पे देखिए अगर हम लोग बात करें कौन से क्वेश्चन, चौबीसवें क्वेश्चन की बात करेंगे कि संघ तथा राज्यों के लिए लोकसभा आयोग, लोकसभा आयोग का प्रावधान संविधान किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये आता है 315 के अंतर्गत। 315 अनुच्छेद इसका आंसर होगा, B is the right answer. संघ एवं राज्यों के लिए लोकसभा आयोग का प्रावधान कौन करता है? 315। भारतीय नियंत्रण महालेखा परीक्षक के वेतन एवं शर्तें। अब देखिए हमारी अनुसूची है, 12 अनुसूची है, तो 12 की जो दूसरी अनुसूची है उसमें वेतन के बारे में जिक्र होता है। मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग का कब अस्तित्व में आया? मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग कब अस्तित्व में आया? ये 1 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे में अस्तित्व में आया। वह 1 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे, इसका याद रखिएगा आंसर, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग बात करेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष की जो देखो प्रधानमंत्री करता है, क्योंकि प्रधानमंत्री इसका अध्यक्ष होता है, यही इसके उपाध्यक्ष की नियुक्ति कर देता है। चलिए अगले क्वेश्चनों की तरफ हम लोग चलेंगे। चलिए 28वें क्वेश्चन का देखिए कि सतर्कता के क्षेत्र में केंद्रीय एजेंसी को सलाह एवं मार्गदर्शन देने हेतु केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना किसकी अध्यक्षता वाली समिति की सिफारिश पर आधारित करती है? ये के संथानम। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा और आने वाली एग्जामों में पूछा जा सकता है। तो के संथानम वह व्यक्ति थे जिन्होंने केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना की, अध्यक्षता वाली समिति की सिफारिश पर आधारित थी, ठीक है। इसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मुख्य सूचना आयुक्त एवं राज्य सूचना आयुक्त नहीं हो सकता? पत्रकारिता क्षेत्र का व्यक्ति, विधि क्षेत्र का व्यक्ति, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र का व्यक्ति या राज्य क्षेत्र के विधानमंडल का सदस्य। तो इसमें सिंपल सी बात है भाई, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता है, इसलिए D is the right answer होगा। राज्य क्षेत्र के विधानमंडल का सदस्य क्यों होगा भाई इसका, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। तो इसका आंसर आएगा डी। अब बात करेंगे थर्टी क्वेश्चन की। तीसरा क्वेश्चन क्या है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का गठन कब किया गया था? किस अनु किस आर्टिकल के तहत अनुसूचित जाति आयोग का गठन किया गया था? तीसवें का आंसर आएगा 338, अनुच्छेद 338। अनुच्छेद 338 के तहत अनुसूचित जन अनुसूचित जाति आयोग का गठन किया गया था। चलिए अगले क्वेश्चनों की तरफ चलेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए।
देखिए भैया, जब भी खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ का हेडक्वार्टर पूछे या किसी भी ऐसे संस्था का क्वेश्चन पूछा जाए जो खाने पीने से रिगार्डिंग है, ठीक है, खाने पीने से रिगार्डिंग उसका आंसर आएगा रोम ही आता है, ठीक है। आंसर क्या आता है मैक्सिमम टाइम पर? रोम आता है, याद रखिएगा। तो इसका आंसर भी क्या है? इसका भी आंसर रोम है। तो इकतीस का आंसर क्या है? इकतीस का आंसर रोम है, याद रखिएगा डी। इसके बाद बत्तीस देखिए, 2017 के आरंभ में सौभाग्य योजना किस मंत्रालय से संबंधित है? सौभाग्य बिजली से संबंधित है, तो विद्युत मंत्रालय किससे संबंधित है? तो बत्तीस का क्या आएगा? बी। बत्तीस का क्या आ जाएगा? बी। बत्तीस का बी आएगा। अब देखिए तैतीस की बात करें कि वर्तमान में भारतीय थल सेना अध्यक्ष कौन है? ये हैं मनोज पांडे जी। मनोज पांडे साहब जो है वर्तमान में भारतीय थल सेना के अध्यक्ष हैं, ठीक है, सिंपल सी बात है, याद रखिएगा, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे जी बी मावलेंकर, यानी कि गणेश वासुदेव मावलेंकर। कौन सा शहर दक्षिण Africa field training exercise AFNDEX 2023 के दूसरे संस्करण में मेजबान था? ये था पुणे। पुणे में हुआ था भाई, ध्यान रखिएगा। कहाँ हुआ था? पुणे में, ठीक है, पुणे में हुआ था, इसको आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे हम लोग। छत्तीसवां क्वेश्चन क्या कहता है? जल्दी से आपको चेक करना है कि आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं। ज्यादा मैं उसको समझाने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, ज्ञान नहीं दूंगा, ज्ञान बाद में देंगे, पर अभी आप लोग देखो कि कितने आंसर आ रहे हैं, जल्दी से चेक करके बताओ कि कितने आंसर आपके सही बैठ रहे हैं, ठीक है, कितने आंसर सही है सौ में से ये बताना है आपको। देखिए मध्य प्रदेश में वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन 2023 किस स्थान पे हुआ? देखिए ये समिट की बात करना है जो ग्लोबल वैश्विक सम्मेलन हुआ था, अभी बहुत धूमधाम से हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर में मनाया गया। भारतीय सेना मध्य प्रदेश के किस स्थान पर क्वांटम प्रयोगशाला खोल रही है? तो बहुत आसान है, महू, ठीक है, मिलिट्री हेडक्वार्टर ऑफ बार जो है महू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्मस्थल, वहीं पे खोला गया। तो सैंतीस का क्या आएगा? ए। सैंतीस का क्या आएगा? ए। चलिए इसके बाद हम लोग अड़तीस पे चलते हैं। अड़तीस का आंसर फटाफट देते हैं। अड़तीस का देखिएगा, अड़तीसवां प्रश्न कौन सा था? खेलों से संबंधित है भाई, स्पोर्ट्स से संबंधित है अड़तीसवां। अड़तीसवां देखिए, अड़तीसवां है ये है रंगा स्वामी कप क्या पोलो से है? रंगा स्वामी पोलो से नहीं है, ये गलत है। सीज महल ट्रॉफी क्रिकेट से है, ठीक है, अरविंद कप हॉकी से है, रोवर्स कप फुटबॉल से है, ये तीनों सही है, मतलब दो तीन चार, B is the right answer. निम्नलिखित में से किसे फीफा विश्व कप 2022, एक और स्पोर्ट्स से क्वेश्चन पूछा गया, golden ball, golden ball award जीता लियोनी मेसी ने। गोल्डन बॉल किसने जीता? लियोनी मेसी ने जीता है, ठीक है, लियोनी मेसी याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगले आंसर क्या है?
चालीस के बाद आगे बढ़ेंगे हम लोग फटाफट। चालीस का देखिए कि हॉकी खेल के लिए 2020 में किसे लाइफ टाइम द्रोणाचार्य पुरस्कार से नवाजा गया? तो ये है रोमेश पठानिया। तो रोमेश पठानिया को 2020 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से नवाजा गया, ठीक है, ये याद रखिएगा। 40 में कितना हो गया? सी, 40 का सी। चलिए 40 के बाद हम लोग 41 पे चलेंगे। 41 क्या कह रहा है? देश की सीमाओं में ई कॉमर्स कौन सा आयाम व्यापार में सक्षम है? अमीरी, अंतरशीलता, विश्वव्यापी, सर्व सर्व विद्यमानता। देखो ई कॉमर्स की बात करें मतलब ऑनलाइन जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजन से आप परचेज करते हो, इसके आने से विश्वव्यापी मतलब ग्लोबलाइजेशन आ गया, ठीक है, ग्लोबल में आप पूरे कहीं पर भी कुछ भी चीज बेच सकते हो। अब अगला क्वेश्चन क्या है? बयालीस बार, निम्नलिखित में से कौन सा रोबोट का फायदा नहीं है? वह असमर्थ मनुष्य की मदद कर सकता है, हाँ कर सकता है, फायदा है। वह नौकरियों को विस्थापित कर सकता है, ये नहीं है फायदा भी, ठीक है, ये फायदा नहीं है, मतलब वी इसका आंसर है। खतरनाक स्थितियों में कर सकता है, थके नहीं, विश्राम नहीं करे तो भी कर सकता है, पर इसका जो आंसर होगा वो आएगा बी। चलिए इसके बाद अगर हम लोग बात करें तिरालीसवें क्वेश्चन की, तिरालीसवें क्वेश्चन का आंसर देखिए, तिरालीसवें क्वेश्चन का जो आंसर होगा, तिरालीस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा देखिए जल्दी से। सोशल मीडिया अनुकूल है, सोशल नेटवर्क द्वारा आसानी से प्रचार करना, हाँ ठीक है। स्पष्ट कंटेंट लिखना, नहीं, छोटा कंटेंट बनाने के लिए आसानी से नियुक्त किया, लोगों को सामाजिक नेटवर्किंग में नियुक्त के लिए कंटेंट बनाना नहीं, तो सोशल नेटवर्क के द्वारा हम आसानी से प्रचार कर सकते हैं, इसका आंसर आएगा, ठीक है, तिरालीस का होगा ए। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। चवालीस में साइबर सुरक्षा एवं विशेषताओं से क्वेश्चन पूछा गया है कि साइबर सुरक्षा की विशेषता है अनुपालन, आंतरिक खतरों से प्रतिरक्षा, खतरे की रोकथाम या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर आएगा उपरोक्त सभी। ये दिख रहा है आप लोगों को, ये दिख नहीं रहा होगा, इसको बड़ा कर लेते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए साइबर सुरक्षा की विशेषताओं की बात करें, साइबर सुरक्षा की विशेषताओं की बात करें तो इसका आंसर आएगा उपरोक्त सभी। निम्नलिखित में से ई कॉमर्स का कौन सा वर्णक सटीक बैठता है? ई कॉमर्स, यहाँ पे देखिए ई कॉमर्स का कौन सा वर्णक सटीक बैठता है, तो इसका आंसर आएगा सी, तकनीकी आधारित शासन की व्यवस्था देना, तकनीकी आधारित शासन की व्यवस्था देना, इसका आंसर एकदम सही होगा। तो 45 का सी आंसर है। इसके बाद आगे हम लोग बात करें 46 की। देखिए 46 की बात करें कि निम्नलिखित कृत्रिम बुद्धिता किसने करी है, तो यह है जॉन मैकार्थी। जॉन मैकार्थी जो है वो कृत्रिम बुद्धिता के जनक कहलाते हैं, ठीक है, कृत्रिम बुद्धिता के जनक कौन कहलाते हैं? जॉन मैकार्थी। तो B is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सा एक आवासी सहायक का उदाहरण नहीं है? आवासी सहायक का उदाहरण नहीं है वो है कॉर्टेशा, ठीक है, कॉर्टेशा, कॉर्टेशा जो है वो आवासी सहायक का उदाहरण नहीं है, नहीं है पूछा गया, बाकी सब है। इसके बाद हम लोग चलेंगे सैंतालीस के बाद अड़तालीसवें प्रश्न की तरफ।
देखिए अड़तालीसवां प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से डायोड में कौन सा अत्यंत उच्च गति स्विचिंग इलेक्ट्रॉनिक परिपथ के रूप में काम किया जाता है, वो है शॉटकी डायोड। शॉटकी डायोड का इस्तेमाल किया जाता है स्विचिंग इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में। इलेक्ट्रॉनिक, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है 49। 49 क्या कह रहा है देखिए, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में निम्नलिखित में कौन सी तकनीक इलेक्ट्रॉन होल युग्म पैदा करने के में प्रयोग में नहीं की जाती? तो 49 की अगर हम बात करें अशुद्ध अंतःक्षेप, अशुद्ध अंतःक्षेप जो हो इसका आंसर होगा 49 का क्या होगा डी। 49 का क्या होगा D is the right answer. चलिए पचास, फिफ्टी, फिफ्टी क्वेश्चन तक हम लोग पहुंच चुके हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम बुद्धिमत्ता आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पक्षपात का स्रोत नहीं है। तो 50 का जो आंसर होगा वो होगा क्षमता। भाई बाकी सब चीज कर सकते हैं पर क्षमता नहीं है इसकी, बुद्धि क्षमता थोड़ी होती है, ठीक है, अपने हिसाब से थोड़ी सोच सकता है, जो उसे बोला गया है वो वही सोच सकता है। इसके बाद देखिएगा हम लोग इक्यावन की तरफ चलेंगे, इक्यावन प्रश्न की तरफ चल रहे हैं। इक्यावन में जो है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में वृद्धि दर सर्वाधिक है, बताइए। ये राज्य में पूछा है 2011 के अनुसार, तो वृद्धि दर किस राज्य में सबसे ज्यादा है? मेघालय में। परसेंटेज वाइज पूछा गया है भाई, वृद्धि दर पूछी गई सर्वाधिक कहाँ थी? मेघालय में थी। अगला क्वेश्चन है दक्षिण पूर्व एशिया की सीमा पर मेकांग नदी, ये मेकांग नदी बहुत सिंपल है, ये बांग्लादेश से नहीं गुजरती। कहां से नहीं गुजरती? बांग्लादेश से। कंबोडिया जाती, वियतनाम जाती, लाओस जाती है, पर ये बांग्लादेश नहीं गुजरती। इधर क्यों आएगी बांग्लादेश? बांग्लादेश में तो हमारी आ, कौन सी नदी आती है? ब्रह्मपुत्र नदी आती है। अगला देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में महिला साक्षरता प्रतिशत सर्वाधिक थी? महिला जो थी वो थी मिजोरम में। परसेंटेज वाइज अगर हम लोग देखें, प्रतिशत में देखें तो मिजोरम वह राज्य है जहां पर महिलाएं सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी थी। इसके बाद देखिए तिरपन के बाद 54 में चलेंगे हम लोग। 54 का आंसर दीजिए, 54 का आंसर देखिए क्या है। 54 क्वेश्चन है कि भारत में लौह अयस्क के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? हमारे देश में मुख्यतः हेमेटाइट, मैग्नेटाइट लोह पाया जाता, सत्य बात है। देश में लौह अयस्क में कुल संचित भंडार 80% झारखंड एवं उड़ीसा में है। कर्नाटक राज्य में वेलोरी में अयस्क प्रमुख खनन है। मयूरभंज जिले में लौह अयस्क में उड़ीसा में महत्वपूर्ण स्थान ये भी है। हमारे देश में लौह अयस्क की कुल संचित भंडार का लगभग 80% झारखंड एवं उड़ीसा में है, ये कहना गलत हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से B is the right answer. वर्ष 2020-21 में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मूंगफली में, मूंगफली में होता है गुजरात, ठीक है, मूंगफली में गुजरात सबसे अग्रणी है, मोदी जी यहीं से हैं। मूंगफली मैंने आपको क्लास में ट्रिक से बताया था कि भाई मोदी जी मूंगफली भी बेचते हैं चाय के साथ, अगर आपको याद होगा तो। एटलस पर्वत, भाई एटलस पर्वत महाद्वीप कहाँ पे? अफ्रीका में है। कहाँ पर है? अफ्रीका में। छप्पन का आएगा ए। सुंदरबन निम्नलिखित में से किस प्रकार का, सुंदरबन किस प्रकार का है?
सुंदरवन किस प्रकार के पहाड़ हैं? अ, के पहाड़ नहीं, किस प्रकार के वन है? सुंदरवन किस प्रकार के वन है? अल्पाइन वन है, उष्ण चीड़ वन है, तटीय एवं ज्वारी वन है, या उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपत्र वन है। तो ये वनों से एक क्वेश्चन बनता है सेवेंटी, फिफ्टी सेवन, एकदम से मैं याद नहीं कर पा रहा हूँ, I think इसमें मैं नब्बे परसेंट थोड़ा सा श्योर हूँ, मैं भूल रहा हूँ, फिर भी मेरे हिसाब से ए होना चाहिए, ठीक है। इस क्वेश्चन में भी आप लोग थोड़ा सा देख लेना, कंफर्म नहीं हूँ मैं, फिर भी मैं आपको इस पर ए लगा रहा हूँ, कंफर्म नहीं हूँ, नब्बे परसेंट सही हूँ, आप लोग इसको चेक कर लेना एक बार, ठीक है। इस क्वेश्चन में दो क्वेश्चन ऐसे हो गए जो एकदम से मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, बाकी सब मैंने ये पूरा का पूरा पेपर मेरे हाथ में है। चलिए इसके बाद अगले क्वेश्चनों की तरफ हम लोग चलेंगे कि सत्तावन के बाद अट्ठावन क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे देखिए नाइन्टीज रिज, नाइन्टी परसेंट पूर्व रिज निम्नलिखित में से कौन से महासागर में स्थित है? यह है हिंद महासागर में स्थित है भाई, ठीक है। भारत में पवन ऊर्जा क्षमता के संबंध में कौन सा नहीं है, देखना है हमें कि भारत में पवन ऊर्जा क्षमता महत्वपूर्ण वृद्धि हुई है, हाँ हुई है। गुजरात में ये भी है। वर्ष 2021 में तमिलनाडु की पवन ऊर्जा क्षमता देश की कुल क्षमता का इतना है। पवन ऊर्जा क्षमता मध्य प्रदेश का तीसरा स्थान है। पवन ऊर्जा में नहीं है हमारा, सोलर एनर्जी में है पर पवन ऊर्जा में नहीं है, तो डी इसका आंसर होगा, ये सही नहीं है, ठीक है। इसके बाद अगर आगे हम लोग बढ़े, देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है कि एशिया का लैंडलॉक स्थल नहीं है। लैंडलॉक मतलब नहीं है मतलब जिसमें जो पूरी तरीके से पानी मतलब समुद्र से भी मिलता हो, तो थाईलैंड एक ऐसा है, आपने देखा होगा कि पानी से भी घिरा हुआ है, ठीक है। लाओस, भूटान और नेपाल ये तो पानी उधर ऊपर है, तो भारत के ऊपर यहाँ पे समुद्र से टच नहीं करते, तो थाईलैंड एक ऐसा है जो समुद्री सीमा बनाता है। चलो भारत छोड़ो आंदोलन ने सबको पता है, नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, पोथी पढ़ पढ़ पढ़ा कबीर। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तेरह सौ छत्तीस एडी, ठीक है, तेरह सौ छत्तीस एडी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी। चलिए विजयनगर साम्राज्य की, तो विजयनगर साम्राज्य की आपको पता होगा हरिहर बुक्का नाम के दो व्यक्तियों ने करी थी मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। अब अगला क्वेश्चन है चंपारण। चंपारण में जो सत्याग्रह हुआ था नील को लेकर, वो क्या झूम कृषि पे था, नीलकारी रैयतवाड़ी नहीं था। तीन कठिया पद्धति, तीन कठिया पद्धति के नाम से भी जाना जाता है, खेती पहचानी जाती है। परमहंस मंडली, परमहंस मंडली कहाँ पर बनी थी? ये महाराष्ट्र में, ठीक है। परमहंस मंडली की स्थापना किस राज्य में हुई थी? महाराष्ट्र में इसकी स्थापना हुई थी, याद रखिएगा। पैंसठ क्वेश्चन हो चुके हैं, आगे हम लोग बढ़ेंगे जल्दी से फटाफट। कम समय में पूरा का पूरा मैंने आप लोगों को सब समझा, सबके आंसर बता दिए हैं।
चलिए सिक्सटी सिक्स का देखेंगे हम लोग कि तह के हिंद, तह की हिंद किसने लिखी है? अलवरू ने लिखी है। प्रार्थना समाज की स्थापना, प्रार्थना समाज की स्थापना कहाँ पे हुई थी? बंगाल, गुजरात, बिहार या महाराष्ट्र? तो ये हुई थी महाराष्ट्र में। प्रार्थना समाज की स्थापना महाराष्ट्र में हुई थी। परंपरा के अनुसार अलबरो और नैरो की संख्या कितनी है? बारह और तिरसठ, बारह और तिरसठ, ठीक है, बारह और तिरसठ याद रखिएगा। सिक्सटी एट का ए आंसर है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि संथाल विद्रोह किसके कारण हुआ था? सिद्धो के कारण। संथाल विद्रोह जो मुख्य नेता कौन थे? सिद्धो, बिरसा मुंडा, भीमा नायक और स्वामी गोदगिरी नहीं। आंसर क्या है? सिद्धो। निम्नलिखित में से किस स्थान पर बौद्ध गुफा स्थित नहीं है? देखो अजंता में है, बाघ की गुफाओं में भी है, बलसार और सांची, इसमें डाउट है भाई, ठीक है। सांची में भी कोई गुफा नहीं है, सांची में गुफा नहीं है, सांची में क्या है? स्तूप है। और ये बलसार के बारे में मैंने सुना नहीं अभी तक, बलसार कहाँ पर इसके बारे में नहीं पता है, तो इसीलिए इस, इस पे डाउट है, आप लोग देख लेना। मेरे हिसाब से बलसार होगा क्योंकि सांची में अपन स्तूप देख सकते हैं तो बुद्ध से संबंधित है, तो बलसार और सांची में से आप लोगों को देख लेना क्या आंसर सही है, इसका मैं कंफर्म नहीं हूँ, ठीक है, इसका मेरे को कंफर्म नहीं है। अब अगला देखिए, बघेल, अच्छा मिट्टी से संबंधित है। बघेल में लाल पीली मिट्टी पाई जाती है, हाँ पाई जाती, लाल पीली मिट्टी उर्वरता अधिक होती नहीं होती, लाल पीली की उर्वरता अधिक थोड़ी होती है तो आ, कौन सी जलोढ़ मिट्टी की सबसे ज्यादा होती है, तो इसका आंसर क्या होगा? यही है, ठीक है, कथनों पर विचार कीजिए। मालवा गहरी, आ, मालवा के पठार में गहरी काली मिट्टी पाई जाती है, मध्य प्रदेश के उत्तरी पश्चिमी भाग में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, सही है। तो कौन सा कथन सही है? केवल एक। दूसरा देखो, दूसरा इसमें भी है, गलत हो जाएगा, इसमें भी है, इसमें भी है, तो डी आंसर होगा, क्योंकि दूसरा नहीं हो सकता, तो जो जिसमें दूसरा नहीं है वो आंसर होगा। इसमें आप एलिमिनेट करके भी लगा सकते थे, जरूरी नहीं है कि आपको सब पता होगा, अगर एक भी पता है तो उसके हिसाब से भी आप इसको लॉजिकली लगा सकते थे। अगले क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसमें मैग्नीज मिलती है? यार बच्चे को, बच्चे बच्चे को पता है बालाघाट, ठीक है, मलाजखंड की खदान है, नहीं मैग्नीज की खदानें कहाँ पे मिलेंगी आपको? बालाघाट, मैग्नीज महँगी चीज। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मध्य प्रदेश की जलवायु के संबंध में सही नहीं है? 73 देखिएगा, शीत ऋतु में उत्तरी भागों में तापमान दक्षिणी भागों की तुलना में कम होता, सही बात है। राज्य का दक्षिणी पूर्वी अपेक्षाकृत अधिक वर्षा होती है, ये भी सही है। बालाघाट साइड अच्छी होती है। ग्रीष्म ऋतु में मुरैना में दतिया में तापमान कम रहता है, नहीं गर्मी में बहुत गर्मी पड़ती है भाई, तो D is the right answer, इसका आंसर डी होगा, नहीं है ये नहीं है, बाकी सब सही है। क्यों? गर्मी में गर्मी पड़ती है, ठंडों में ठंड अधिक पड़ती है, पर गर्मी में भी गर्मी पड़ती है। अब हम लोग पहुंचेंगे 74 क्वेश्चन की तरफ।
चलिए देखिए, बहुत मजाकिया क्वेश्चन पूछा गया है। बीना नदी की सहायक नदी किसकी? बीना सहायक नदी है, बेतवा की है। बीना से निकलती है, एरन इसी के किनारे बसा हुआ है सागर डिस्ट्रिक्ट में। अखरानी मधवार की पहाड़ियों के मध्य किस नदी गहरी कांद्रा बनाती है? तो अखरानी और मधवार की पहाड़ियों के बीच नर्मदा गहरा खड्डा बनाती है। ठीक है, नर्मदा गहरा खड्डा बनाती है, याद रखिएगा, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आएगा डी। पिछहत्तर का क्या आएगा? डी। चौहत्तर का ए। छिहत्तर का अगर हम लोग देखें, देखिए छिहत्तर का क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला वर्षा ऋतु में अधिक वर्षा करता है? अब वर्षा भी बालाघाट करता है, जिले की बात करें बालाघाट, अब बालाघाट ऑप्शन में नहीं है तो बालाघाट के बगल में कौन सा? नरसिंहपुर नहीं है, Mandla. Mandla is the right answer. भौगोलिक क्षेत्रफल में प्रतिशत के रूप में निम्नलिखित में किस जिले में वन क्षेत्र सर्वाधिक है? वन सबसे ज्यादा कहाँ होते हैं भाई? श्योपुर। बालाघाट और श्योपुर, पहले नंबर पे बालाघाट, दूसरे नंबर पे श्योपुर। ठीक है, उज्जैन में सबसे कम होते हैं, उज्जैन में सबसे कम है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत आसान क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश में सिंचाई, सिंचाई कुएं एवं ट्यूबवेल से की जाती है। ट्यूबवेल आपको याद रहेगा तो बन जाएगा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखिए 79 वाला, 79 क्या कह रहा है? 79 के ऊपर अपन देख लेते हैं, 80 भी देखेंगे एक साथ। चलिए देखिए, देखिए मध्य प्रदेश में लौह अयस्क के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? लौह अयस्क उत्पादन मध्य प्रदेश का देश का तीसरा स्थान है। लौह अयस्क उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश का तीसरा स्थान है। जबलपुर जिले में उत्तरी पूर्वी भाग में हेमेटाइट जमाव होता है, यहाँ जमाव अभ्रक और सिलिका की मात्रा अधिक है छत्तीसगढ़। तो इसका आंसर जो आएगा वो है ए, कि लौह अयस्क के उत्पादन में मध्य प्रदेश का तीसरा स्थान है, नहीं है, चौथा स्थान है। ठीक है, अयस्क उत्पादन, लौह अयस्क उत्पादन में, सकल नहीं पूछा यहाँ पर, उत्पादन में हम लोग तीसरा स्थान नहीं है, चौथा स्थान है। निम्नलिखित में से सिंचाई परियोजना पर ध्यान दीजिएगा, बारना रायसेन में है, कोलार सीहोर में है, पुनासा खंडवा में है, पर सुक्ता बैतूल में नहीं है। तो C is the right answer. Sukta जो है वो बैतूल में नहीं है, वो कहाँ है वो पता नहीं, पर ये तीन मुझे पता है, ठीक है, वो हम देख लेंगे। चलिए 80 के बाद हम लोग चलते हैं इक्यासी क्वेश्चन पर। इक्यासी देखिए क्या कह रहा है, इक्यासी क्वेश्चन। इक्यासी क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति की क्षमादान। क्षमादान समझते हो आप लोग, पार्डन की जो होती है बहत्तर में होती है, सिंपल सा है। मौलिक अधिकारों के लिए किसने कहा है कि उस क्षण किसी विशेष कठिनाई के दृष्टिकोण से नहीं देखा जाना चाहिए, बल्कि एक ऐसी चीज है जो संविधान में स्थायी बनाता है। ये कहा है, किसने कहा? जवाहरलाल नेहरू ने कहा भाई। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू के कथन थे, याद रखिएगा। 82 का B is the right answer.
83 की बात करें, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के महाभियोग महाभियोग इकसठ, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, ये क्लास में बताया गया है, महाभियोग जो है इकसठ अनुच्छेद के अंतर्गत आता है। महाभियोग मतलब राष्ट्रपति को कैसे हटा सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक विकास और विदेशी व्यापार का लाभ है? बढ़ी हुई प्रतिस्पर्धा, माल उपलब्ध कमी कमी कमी, तो इसका आएगा बढ़ी हुई प्रतिस्पर्धा। बढ़ी हुई प्रतिस्पर्धा मतलब कंपटीशन बहुत बढ़ गया है, तो ग्लोबलाइजेशन बहुत जरूरी है। किस वर्ष में रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ था? उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ चौंतीस में बनी थी रिजर्व बैंक, ठीक है। रिजर्व बैंक जो है भीमराव अंबेडकर के कहने पर बनाई गई थी, उनका प्लान था कि आरबीआई होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, पिचासी के बाद हम लोग छियासी देखेंगे। छियासीवा क्वेश्चन क्या है? संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार भारत का राष्ट्रपति किसी एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को एक न्यायालय से दूसरे न्यायालय में स्थानांतरित करता है? तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा आपका अनुच्छेद दो सौ बाईस, two two two, triple two, A is the right answer, अनुच्छेद ट्रिपल टू, ठीक है। तो छियासी का आंसर आपको देना है, छियासी का आंसर आपको देना दो सौ बाईस। चलिए बस पा सोलह कुछ चौदह क्वेश्चन और बचे हैं। देखिए एक बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सबको पता है ये। संविधान की जब सभा बनी थी तो 9 दिसंबर को पहली बैठक, 11 दिसंबर को दूसरी बैठक और तीसरी बैठक हुई थी 13 दिसंबर को, जहां पर प्रस्ताव उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया गया था। भारतीय संविधान का इक्यावन संशोधन क्या कहता है? मंत्रिपरिषद की संख्याओं को सीमित करना। किस अधिनियम के प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली की स्थापना की थी? द्वैत शासन की, तो ये करा था 1919 में भारत सरकार के द्वारा। 1919 का भारत सर, भारत सरकार अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली की स्थापना की गई थी। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। किसने कहा कि संविधान सभा अकेले ही देश के लिए एक स्वदेशी संविधान निर्माण कर सकती है तथा सही मायने में पूरी तरीके से लोगों की इच्छा का प्रतिनिधित्व कर सकते हैं? ये महात्मा गांधी का कहना था भाई, सबको बुला के अपन नहीं बुलाएंगे, सबके विचार नहीं पूछेंगे, संविधान सभा से पूछ लेंगे, मतलब सबने बोल दिया हाँ। इसके बाद देखो निर्मल वर्मा, निर्मल वर्मा जो है हिंदी के से संबंधित हैं, इनका आंसर आएगा किस क्षेत्र में विभाग है, तो भारतीय प्रवासी द्वारा हिंदी भाषा का प्रचार एवं विकास के वाला आंसर सही रहेगा। निम्नलिखित में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान आधिकारिक रूप से भूरसिंह द बारासिंगा कान्हा किसली? ये तो बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है, हर बच्चा पढ़ के गया है इसको, ठीक है, हर बच्चा पढ़ता है। रोहन चक्रवर्ती के द्वारा इस शुभांकर को घोषित किया गया था।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रसिद्ध ढोकरा कला ढोकरा कला के किस के लिए सही नहीं है? यह कला बैतूल की भोरबा जाति के समुदाय से संबंधित है या अलोह धातु ढलाई है, या कथन सभी से कथन सही है। विवाह समारोह से जुड़ी एक सजावटी कपड़ा का कला है। तो ये C is the right answer, इसका 93 का सी राइट आंसर होगा। चलिए लास्ट सेवन क्वेश्चन, चलिए यहाँ पे देखिएगा 94 क्वेश्चन, स्तूप के तोरण द्वार अशोक ने उसकी दो रानियों के बोधि वृक्ष के रूप में बनवाए थे, उसका आंसर क्या होगा? भरूच, सांची, सोनारी। तो इसका आंसर होगा सांची। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी भागीरथ सिलावट और सादत खान किस वंश से थे? इंदौर। निम्नलिखित में से किस अरब लेखनी कलचुरी शासक गंगदेव? भैया गंगदेव ध्यान रखिएगा, कलचुरी शासक, उसकी राजधानी ये अलबरूनी ने किताब लिखी थी, उसमें वर्णन मिलता है। तो गांगदेव का क्या होगा? अलबरूनी। देखिए अलबरूनी से दो क्वेश्चन आए एग्जाम में, तो छियानवे का क्या आएगा? सी। संतानवे क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। निम्नलिखित में कौन सा युग गलत है? साकेत रामायण संग्रहालय ओरछा में है, प्रेम संत हाँ है, प्रेम सृजन पाठ उज्जैन में है, मुक्ति बोध सृजन सागर में है, तुलसी बोध भोपाल में नहीं है, ये सतना में है। 98 पंडित द्वारका प्रसाद मिश्र के निम्नलिखित समाचार पत्र का संपादन किया लोकमत। लोकमत पंडित द्वारका प्रसाद मिश्र ने संस्थापित किया है। इसके बाद देखिए आनंद सिंह श्याम एवं धनैया बाई कलाकारों का किस ये गौण चित्रकला से संबंधित रखती है? कौन सी? गौण चित्रकला से। सौवें क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलेंगे कि धर्म एवं राजेश्वर स्मारक निम्नलिखित में से प्राचीन नगर से संबंधित है, तो ये संबंधित है दसपुर। दसपुर जो कहां पर है? मंदसौर, ठीक है, मंदसौर में है दसपुर, वहां से संबंधित है धर्म राजेश्वर स्मारक, ठीक है। तो ये 100 प्रश्न थे दोस्तों जो पीएससी 2022 प्री की एग्जाम में पूछे गए थे। अब देखिए अगर मैं आपको बताना चाहूं, पेपर बहुत मॉडरेट था, जैसा पीएससी पूछती है वैसा ही था, ज्यादा टफ नहीं था ना ज्यादा आसान था। कुछ क्वेश्चन आसान थे, कुछ टफ थे और कुछ सिंपल थे, मतलब कुछ बीच वाले थे जो लॉजिकली थे, ठीक है। तो मेरे हिसाब से इस बार जो कट ऑफ जाएगा वो 75 से लेकर 80, ठीक है, 75 से लेकर 80 प्रश्न आपके बन रहे हैं, सही है, तो आपके भाई संभावना ज्यादा है कि आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा, इसी बीच रहने वाला है। तो 75 से लेकर 80, ठीक है, 75 से लेकर 80 रहने वाला है, तो इसे आप लोग एक बार ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक, मुझे उम्मीद है कि आप में से अधिकतर लोग क्या होंगे, सिलेक्ट होंगे। तो ठीक है, ये हम लोगों ने पूरा आंसर की बनाया, आप लोग देख लीजिए। अगर 75 से 80 के बीच में आ रहे हैं तो मेंस की तैयारी में जुट जाइए। चलिए, all the best, best of luck, bye bye, take care, thank you so much.